कलकत्ता में एक घना जंगल था, जहाँ कालू नाम का एक चोर रहता था। वो बड़ा ही बेवकूफ़ था। वो सारा दिन टीवी पर चोरी करने के आसान तरीके देखता, फिर टीवी पर देखे गए हथियारों को बाजार से खरीदता और रात को अपने हथियार लेकर चोरी करने निकल जाता। लेकिन सुबह खाली हाथ लौटता था, क्योंकि वो बेवकूफ़ था। इसी तरह एक दिन उसने टीवी पर हथौड़े से चोरी करने का तरीका देखा। फिर उसने जल्दी से बाजार से हथौड़ा खरीदा। जैसे ही रात हुई, वो चोरी करने निकल पड़ा। वो एक बड़े से घर के सामने आया और दीवार को जोर जोर से मारने लगा। हथौड़ा मारने की आवाज़ ऊंची होने की वजह से टुनटुनी चिड़िया की आंख खुल गई और वो समझ गई कि कालू चोर आया होगा।
अच्छा, तो कालू चोर आज मेरे घर चोरी करने आया है। इससे पहले कि वो मेरा सारा घर तोड़ दे, मुझे उसे रोकना होगा।
ये कहकर टुनटुनी चिड़िया जल्दी से घर के बाहर आई।
क्या है रे कालू, ये क्या कर रहे हो?
देख नहीं रही, चोरी कर रहा हूँ।
बेवकूफ, तुम चोरी थोड़ी कर रहे हो, तुम तो मेरे घर की दीवार तोड़ रहे हो।
अपने लिए बेवकूफ़ का लफ्ज़ सुनकर कालू चोर गुस्से में आ जाता है।
tuntuni, ये तुम बेवकूफ़ किसको कह रही हो? मैं कोई बेवकूफ़ नहीं हूँ। हाँ, बाकी चोरों से थोड़ा सा हट कर हूँ। और हाँ, खबरदार जो तुमने मुझे बेवकूफ़ बोला।
ये तो तुम्हें साबित करना होगा कि तुम बेवकूफ नहीं हो और बाकी सब चोरों से हट कर हो, वरना तो मैं तुम्हें बेवकूफ ही कहूंगी।
अच्छा अच्छा, बताओ तुम्हें कैसे यकीन आएगा कि मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ?
फिर टुनटुनी चिड़िया मन ही मन में सोचने लगी,
ऐसा क्या करूं कि इस कालू की चोरी करने की आदत हमेशा हमेशा के लिए छूट जाए।
फिर कुछ सोचकर वो जल्दी से बोली,
इसके लिए तुम्हें चांद को चुराना होगा।
कालू चांद को देखते हुए जल्दी से बोला,
अरे ये भी कोई मुश्किल बात है, लेकिन फिर तुम वादा करो कि तुम्हें मानना पड़ेगा कि मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ।
हाँ हाँ, मेरा वादा है कि फिर मैं तुम्हें कभी बेवकूफ़ नहीं कहूँगी।
फिर कालू कौवा चांद को चुराने के लिए वहां से निकल पड़ा और टुनटुनी चिड़िया भी अपने घर में आकर सो गई। चांद को देखकर कालू कौवा खुद से कहता है,
ये टुनटुनी भी बाकी सब पक्षियों की तरह मुझे बेवकूफ़ समझती है, लेकिन कल जब मैं चांद को चुरा कर टुनटुनी चिड़िया के सामने लेकर आऊंगा तो फिर इसे मानना पड़ेगा कि मैं वाकई ही में अक्लमंद हूँ। और उस वक्त टुनटुनी के साथ साथ बाकी सब पक्षियों की शक्ल देखने लायक होगी।
फिर कालू कौवा जल्दी से जंगल से घर आया। घर आकर उसने टीवी पर चांद चुराने का आसान सा तरीका देखा और फिर जल्दी से अपने घर में पड़ी हुई सीढ़ी ट्रक में रखी और ट्रक लाकर एक मैदान में रोक दिया। साथ ही उसने एक लंबा सा दरख्त ढूंढा, फिर सीढ़ी उस दरख्त के साथ लगाकर जल्दी से रस्सी लेकर वो चांद के पास पहुंच गया और चांद को रस्सी से बांधकर ज़मीन पर ले आया। जैसे ही चांद ज़मीन पर आया तो हर तरफ अंधेरा छा गया। सब पक्षी अलर्ट हो गए और कहने लगे, ये सब कालू चोर ने किया है क्योंकि वही बेवकूफ़ है और ऐसा कर सकता है।
कालू चोर को सारे पकड़ो और इसे सीधा करो आज।
आज कालू चोर को हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। कालू चोर ने जब सब पक्षियों को वहां आते देखा तो उसने डर के मारे जल्दी से चांद को छोड़ दिया। फिर चांद वापस अपनी जगह पर चला गया और एक दफ़ा फिर हर तरफ रोशनी हो गई और सब पक्षी खुश हो गए। कालू कौवा जल्दी से घर आ गया और उसने भी चोरी करने से हमेशा हमेशा के लिए तौबा कर ली।